नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel important MCQ by Sandeep में। दोस्तों, हम लोग शिक्षक भर्ती की तैयारी कर रहे हैं, उसी के क्रम में कई वीडियो अपलोड कर दिए हैं और एक आज वीडियो हम लाए हैं पर्यावरण और सामाजिक अध्ययन के 30 अति महत्वपूर्ण प्रश्न। ठीक है दोस्तों, इसमें क्या हम लोग 30 चुने हुए प्रश्न को देखेंगे और उनको अच्छे से समझ के उनको याद कर लेंगे। दोस्तों, सबसे पहले निवेदन है, जो लोग चैनल पर नए हैं प्लीज़ वो लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लें और घंटी का निशान जरूर दबा दें ताकि आने वाले सभी वीडियोस का नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुंच जाए। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। आज का जो पहला प्रश्न है, भारत का मुख्य भूमि का दक्षिणतम बिंदु बताइए। तो जो दक्षिणतम बिंदु है वो है इंदिरा पॉइंट। ये है दोस्तों एन ई और ये डब्ल्यू एस, ये जो है नीचे ये है दक्षिणतम बिंदु, इसे इंदिरा पॉइंट बोलते हैं। और जो उत्तरी बिंदु है, जो सबसे ऊपर बिंदु है, उसे हम क्या कहते हैं? उसे हम कहते हैं इंदिरा कॉल। ठीक है, याद रखिएगा इंदिरा कॉल। ये आपका इंदिरा पॉइंट पड़ता है आपका ग्रेट निकोबार द्वीप समूह में, और ये जो इंदिरा कॉल पड़ता है वो आपका जम्मू कश्मीर में पड़ता है। ठीक है दोस्तों, चलिए आगे देखते हैं। भारत की सर्वाधिक सीमा किस देश के साथ जुड़ी है? तो बांग्लादेश के साथ चार सौ छियानवे किलोमीटर। डाटा याद रखिएगा, बांग्लादेश का चार चार हजार छियानवे किलोमीटर। आगे देखिए, कर्क रेखा भारत के कितने राज्यों से होकर गुजरती है? तो आठ राज्यों से होकर गुजरती है। ये अगर आपको ट्रिक नहीं याद है तो आप एक ट्रिक आती है वो आप याद कर लीजिए, शायद आपने सुनी भी हो, मित्र पर गमछा झार। ठीक, ये इसमें चार आठ राज्य दिए हुए हैं। ठीक है, इससे आप याद कर लिए। ओके दोस्तों, चलिए आगे देखते हैं। भारत में समुद्री तट रेखा वाले राज्यों की संख्या कितनी है? तो वो है नौ। आगे देखिए, भारत में सबसे प्राचीन वलित पर्वतमाला कौन सी है? उत्तर है आपका अरावली। अरावली ये कहाँ पड़ती है? ये आपके राजस्थान में पड़ती है, याद रखिएगा। सुंदरबन का डेल्टा कौन सी नदी बनाती है? उत्तर गंगा ब्रह्मपुत्र नदी। आगे देखिए, गंगा की सबसे बड़ी सहायक नदी कौन सी है? यमुना। अगला है, दामोदर नदी कहाँ से निकलती? छोटा नागपुर का पठार। दोस्तों ये कहाँ पड़ता है? इसका छोटा नागपुर का अधिकांश भाग जो है वो आपका झारखंड में होता है, झारखंड में पड़ता है, और इसके कुछ भाग उड़ीसा, पश्चिम बंगाल इत्यादि राज्यों में होता है। आगे देखिए, सर्वाधिक मार्ग परिवर्तन करने वाली नदी कौन सी है और कहाँ बहती है? ये है कोसी नदी जो बिहार में बहती है, और इसे ही कोसी नदी को बिहार का शोक भी कहा जाता है। ठीक है, आगे देखिए, दक्षिण भारत की गंगा कहा, किसे कहा गया है? वो है गोदावरी को। भारत में वन नीति के अनुसार देश में कितने प्रतिशत भाग पर वन होने चाहिए और वर्तमान में कितने हैं? तो देश में होने चाहिए तैंतीस प्रतिशत वन, किंतु वर्तमान में चौबीस पॉइंट चार भाग पर ही वन है। ठीक है, आगे देखिए, नवीन जलोढ़ मिट्टी को तथा पुरानी जलोढ़ मिट्टी को क्या कहा जाए? नवीन जलोढ़ मिट्टी को खादर और पुरानी जलोढ़ मिट्टी को बांगर। आगे देखिए, भारत में हरित क्रांति का श्रेय किसे जाता है और इसकी शुरुआत कब हुई? एम एस स्वामीनाथन को, और वर्ष उन्नीस सौ छाछठ सड़सठ में इसकी शुरुआत हुई। ठीक है, आगे देखिए प्रश्न संख्या तेरह, गुलाबी क्रांति का संबंध किससे? झींगा मछली के उत्पादन से है। देश में चांदी का सर्वाधिक उत्पादन किस राज्य में होता है? राजस्थान में होता है। देश में राउरकेला इस्पात संयंत्र कहाँ और किसके सहयोग से स्थापित किया गया? उड़ीसा में जर्मनी के सहयोग से, ये याद रखिए, ये इंपॉर्टेंट है, जर्मनी के सहयोग से उन्नीस सौ अड़सठ में। आगे देखिए, भारत में सर्वाधिक जनसंख्या किस जनजाति की है? गोंड की। ठीक है, आगे गारो व खासी जनजाति किस राज्य में पाई जाती है? मेघालय में। अरावली पर्वत श्रेणी की सबसे ऊंची चोटी का नाम बताइए। अभी मैंने बताया था सबसे पुरानी वलित पर्वत श्रेणी है अरावली, ठीक है, और उसकी सबसे ऊंची चोटी का नाम है गुरु शिखर, जो कि माउंट आबू राजस्थान में स्थित है। आगे देखिए, जमशेदपुर नामक शहर किस नदी किनारे बसा है? तो वो है स्वर्ण रेखा। भारत का सबसे ऊंचा जलप्रपात किस नदी पर बना है? गरसोप्पा या जोग। इसको दोस्तों महात्मा गांधी जलप्रपात भी बोलते हैं, याद रखिएगा। अगर तीनों में से कोई नाम भी आपको दिख जाए तो वही सही होगा, जो कि शरावती नदी पर बना है, जो कर्नाटक में है। ठीक है, आगे देखिए, वुलर झील किस राज्य में है? जम्मू कश्मीर में। दो अक्षांश रेखाओं के बीच कितनी दूरी होती है? 111 किलोमीटर, याद रखिएगा। पृथ्वी की बहन किस ग्रह को कहते हैं? शुक्र को कहते हैं, क्योंकि इसकी जो बनावट है वो पृथ्वी से मिलती जुलती है। सौर मंडल में सूर्य से दूरी के आधार पर सभी ग्रहों का क्रम बताइए। बुध, शुक्र, पृथ्वी, मंगल, बृहस्पति, शनि, अरुण, वरुण। दोस्तों इसकी मैंने एक ट्रिक बनाई है, वो है बी एस पी, ठीक है, बी एस पी में बी एस ए, ठीक। देखिए बी से हो गया आपका बुध, एस से हो गया शुक्र, पी से हो गया आपका पृथ्वी, और मे से मैंने एम बनाया तो एम से हो गया मंगल, और बी बी एस ए, बी से बृहस्पति, एस से शनि, ए से अरुण, जो आखिरी बचा वो है वरुण। मतलब बी एस पी में B S A, B S A भी आपको पता ही है कौन होता है, और बी एस पी जो मायावती की पार्टी है एक, वो बी एस पी। इससे याद आपको याद रख, छोटी सी ट्रिक है, बी एस पी में बी एस ए, ठीक है, ये ग्रहों के दूरी का क्रम है सूर्य से, ठीक है। आगे देखिए प्रश्न संख्या 25, जब पृथ्वी सूर्य और चंद्रमा के बीच होती है तो इस स्थिति को क्या कहते हैं? तो इस स्थिति को चंद्र ग्रहण कहते हैं, ठीक है दोस्तों, ये आपको याद होना चाहिए। इसको आप ऐसे देख लीजिए, अगर हम मान लीजिए हम लिखते हैं एस पी और सी, ठीक है, एस पी सी आप याद रखिए। तो ये आपका होता है चंद्र ग्रहण, क्योंकि देखिए आखिरी में सी आ रहा है। देखिए एस फॉर सूर्य, पी फॉर पृथ्वी और सी फॉर चंद्रमा, ठीक है। तो सी आखिरी में आ रहा है तो चंद्र ग्रहण है। अगर, अगर ये पृथ्वी और सूर्य, ठीक है, अगर पृथ्वी और सूर्य के बीच में चंद्रमा आ जाए, ठीक है, जैसे पृथ्वी और सूर्य के बीच में चंद्रमा आ जाए, तब ये क्या कहलाता है? तब ये हो जाता है आपका सूर्य ग्रहण। P C S, P C S मतलब सूर्य ग्रहण। और S P C, S P C देखिए आखिरी में सी आ रहा है, ठीक है, आखिरी में सी आ रहा है तो इसका मतलब ये चंद्र ग्रहण है, ध्यान रखिएगा। अगर सी मान लीजिए इधर भी किनारे जाए, या सी पी एस आप लिख सकते हैं, सी पी एस, इसका मतलब चंद्रमा और चंद्रमा और सूर्य के बीच में ये देखिए पृथ्वी आ गई, तो ये कौन सी स्थिति है? ये चंद्र ग्रहण की स्थिति है, याद रखिएगा। चंद्र ग्रहण की स्थिति एस पी सी, ये स्थिति है, याद रखिएगा आप। आगे देखिए, पृथ्वी के भूपृष्ठ पर सर्वाधिक मुख्य तत्व कौन सा पाया जाता है? तो वो है ऑक्सीजन। ये केवल ध्यान रखिएगा, ये भूपृष्ठ की बात हो रही है और कुछ मत समझे, भूपृष्ठ की बात हो रही है, उस पर सर्वाधिक मुख्य तत्व ऑक्सीजन पाया जाता है सैंतालीस प्रतिशत। संपूर्ण पृथ्वी पर सर्वाधिक मुख्य तत्व कौन सा पाया जाता है? तो वो है लोहा। अगर भूपृष्ठ की बात करें तो ऑक्सीजन और संपूर्ण पृथ्वी की बात करें तो लोहा, कंफ्यूज मत होइएगा। आगे देखिए, मोर का वैज्ञानिक नाम क्या है? पावो क्रिस्टोटस, पावो क्रिस्टेसस, ठीक है, पावो क्रिस्टेसस इसका वैज्ञानिक नाम है। रावत भाटा परमाणु ऊर्जा केंद्र किस राज्य में स्थित है? तो वो है राजस्थान में स्थित है। आगे देखिए, रा से रावत, रावत भाटा और रा से राजस्थान, याद रखिएगा। किस ग्रह के पास एक भी उपग्रह नहीं है? तो वो है बुध और शुक्र। ठीक है दोस्तों, तो ये थे आज के तीस अति महत्वपूर्ण प्रश्न। दोस्तों अगर आपको पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए ताकि आने वाले सभी वीडियोस का नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले मिल जाए। ओके दोस्तों, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।